पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Bihar में चार सीटों पर हो रहे विधानसभा के उपचुनाव टल सकते हैं। जी हां, Bihar में जो चार सीट बेलागंज, इमामगंज, रामगढ़ और तरारी में तेरह नवंबर को उपचुनाव होने हैं, उसके लिए वोटिंग होगी। इसे टालने को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की गई है और याचिका पर अब ग्यारह नवंबर को सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा फैसला ग्यारह नवंबर को आ सकता है, जिसमें Bihar में चार सीटों पर हो रहे उपचुनाव को तेरह नवंबर से आगे बढ़ाने को लेकर के एक बड़ा फैसला आ सकता है। दरअसल जो ये याचिका दायर की गई है, यह याचिका किसी और के द्वारा नहीं बल्कि Bihar की सियासत में पहली बार किस्मत आजमाने को उतरे prashant kishore की पार्टी जनसुराज की ओर से दायर की गई है। prashant kishore, जिनकी पार्टी जनसुराज का गठन इसी वर्ष दो अक्टूबर को किया गया है और इस बार जब Bihar में तेरह नवंबर को चार सीटों पर विधानसभा के उपचुनाव हो रहे हैं तो इन चारों सीटों पर prashant kishore की पार्टी जनसुराज ने अपने उम्मीदवार उतारे हैं। अब जनसुराज सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है और जनसुराज का कहना है कि Bihar में जो तेरह नवंबर को उपचुनाव हो रहा है, इसकी तारीखों को बढ़ा करके बीस नवंबर किया जाए। इसके पीछे जनसुराज ने तर्क दिया है कि जिस तरीके से पंजाब, उत्तर प्रदेश और केरल में अलग-अलग धार्मिक और सामाजिक आयोजनों को लेकर के वहां के राजनीतिक दलों ने व्यस्तताओं का हवाला दिया और जिसके बाद चुनाव आयोग ने वहां उपचुनाव की तारीखों को तेरह नवंबर से बढ़ा करके बीस नवंबर कर दिया, तो उसी तर्ज पर Bihar में भी होना चाहिए, क्योंकि Bihar में जो ये उपचुनाव हो रहे हैं इसी दौरान यहाँ छठ महापर्व का भी आयोजन हुआ और छठ महापर्व को लेकर के जो अलग-अलग व्यस्तताएं आम लोगों की होती है और Bihar में सबसे बड़ा यह धार्मिक आयोजन होता है, इस वजह से राजनीतिक दलों को चुनाव प्रचार करने के लिए उचित समय भी नहीं मिल पाया और साथ ही साथ इस कारण से कई अन्य प्रकार की परेशानियां आई हैं। तो इन वजहों से Bihar में भी जो तेरह नवंबर को चुनाव होना है, उपचुनाव के लिए जो वोटिंग होनी है, इसकी तारीखों को बढ़ा करके उसी तरीके से बीस नवंबर किया जाए जैसे उत्तर प्रदेश, पंजाब और केरल में किया गया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी जनसुराज की इस याचिका को लेकर के ग्यारह नवंबर को सुनवाई की तारीख तय की है। ग्यारह नवंबर को अब यह फैसला होगा कि क्या जनसुराज ने जो याचिका दायर की है कि उनकी याचिका पर सुनवाई के बाद तारीखों को बढ़ाया जाएगा या फिर जैसे चुनाव आयोग ने पूर्व में ही अपना शेड्यूल जारी किया है और तेरह नवंबर को चारों सीटों बेलागंज, इमामगंज, तरारी और रामगढ़ पर चुनाव होने हैं, उन्हें उसी अनुरूप किया जाएगा। इसे लेकर अंतिम फैसला अब सुप्रीम कोर्ट में ग्यारह नवंबर को होगा। दरअसल आपको यहाँ यह भी बताएं कि जो तेरह नवंबर को Bihar में उपचुनाव होने हैं उसके लिए चुनाव प्रचार की अंतिम तिथि भी ग्यारह नवंबर ही है। तो ऐसे में अगर सुप्रीम कोर्ट ने prashant kishore के पक्ष में फैसला सुनाया तो उन स्थितियों में Bihar में बीस नवंबर को चुनाव होंगे और चुनाव प्रचार करने के लिए राजनीतिक दलों और प्रत्याशियों के पास में जो समय सीमा है वह अट्ठारह नवंबर तक के लिए हो जाएगी। साथ ही साथ जो चुनाव के परिणाम आएंगे वो जैसे महाराष्ट्र और झारखंड के साथ ही देश के अलग-अलग अन्य राज्यों में लोकसभा और विधानसभा के उपचुनाव के नतीजे 23 नवंबर को आने हैं, तो उसी तरीके से Bihar में भी आएंगे। तो अब देखना यह महत्वपूर्ण होगा कि क्या Bihar में चुनाव की तारीखें टलेंगी, उपचुनाव 13 नवंबर को होगा या फिर prashant kishore जो चाहते हैं 20 नवंबर को, इसे लेकर के सुप्रीम कोर्ट कोई अपना अंतिम निर्णय देता है, क्या होगा इस पर हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। बने रहे News4Nation के साथ।